नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Rashmi ke Anubhav में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए दो कलर का ये बहुत ही सुंदर सा design लेके आई हूँ। इसे आप अपने cardigan में, koti में, half sweater में, फुल sweater में, ब्लाउज में, ladiss jacket में, टोपी में, किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। <clears throat> ये इसकी सीधी तरफ से है और उल्टी तरफ से ये ऐसा दिखाई देता है। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। छोटा सा केबिल है, बहुत जल्दी बन जाता है। इसे आप बच्चों के बाबा सूट में, बच्चों के पजामे में भी डाल सकते हैं, मफलर में भी डाल सकते हैं। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। चलिए सिखाती हूँ आपको ये कैसे बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए हमको किसी फंदों के ये चार फंदों की बुनाई होती है। इसमें चार चार फंदे के मल्टीपल में फंदे लिए लिए जाते हैं और एक फंदा एक्स्ट्रा लिया जाता है। अगर आप तीन के मल्टीपल में लेंगे तो भी ये बुनाई सेट हो जाती है। चलिए आपको सिखाती हूँ कैसे बनाई जाती है। फ्रेंड्स, इस बुनाई को बनाने के लिए मैंने पहले ही इतने फंदों की पट्टी बन के तैयार कर ली है ताकि आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। फ्रेंड्स, ये बुनाई हमारे उल्टी तरफ से स्टार्ट होती है, इसलिए ये हमारी सीधी तरफ से है। तो हम क्या करेंगे, इसमें एक फंदा, एक सिलाई हम सीधे सीधे बुन के complete कर लेंगे। पूरी सिलाई हम सीधे सीधे फंदों से बुनेंगे क्योंकि बुनाई हमारी उल्टी तरफ से स्टार्ट होगी। देखिए फ्रेंड, हमारी सीधे सीधे बुनाई बुनाई की एक सिलाई complete होने वाली है। इसमें हमने नीला और सफ़ेद रंग रंग लगा रखा है। आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर लगा सकते हैं, कोई भी दो कलर के आप इस बुनाई को डाल सकते हैं किसी भी दो कलर में। चाहे तो आप इसको multi color में भी बना सकते हैं। multi color में भी बनाई जाती है, लेकिन दो कलर में बहुत सुंदर लगती है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी पहली फ्राई सीधी सिलाई सीधी सीधी complete हो गई है। अब हमारी बुनाई की दूसरी सिलाई है। इसमें दूसरा कलर हम सफ़ेद रंग का लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम एक हमने लूप बना रखा है, इस लूप को हम इसके अंदर डालेंगे जिससे हमारा पहला फंदा बन जाएगा। ये हमारा पहला फंदा बन गया है।
इस धागे को हम खींचेंगे, एक दो तीन फंदे हम सीधे उल्टे बुनेंगे। इसको हम टाइट कर लेंगे यहाँ से। तीन फंदे दूसरे कलर से हम उल्टे बुनेंगे, एक फंदे को हम स्किप कर लेंगे। फिर हम तीन फंदे बुनेंगे, एक दो तीन फंदे बुनेंगे, इसको हम ऐसे ही स्किप कर लेंगे। <clears throat> फिर हम तीन फंदे बुनेंगे, हम बार बार इसको रिपीट कर रहे हैं। <clears throat> तीन फंदे उल्टे, इस फंदे को स्किप कर लेंगे। फिर हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन, इसको हम स्किप कर लेंगे। फिर एक दो तीन, इस फंदे को हम स्किप करेंगे। इसी तरीके से हम तीन फंदे बुन के एक फंदा हम <clears throat> बार बार स्किप कर लेंगे। इसी तरीके से चार फंदे में हमारा ये डिजाइन बनता है और चार के ही मल्टीपल में हमको ये फंदे लेने पड़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तीन तीन करके हमने लिए, ये फंदा हमने स्किप करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तीन बुन लिए, इसको हम स्किप कर देंगे। अब हमारा सीधी तरफ से है, सीधी तरफ से फ्रेंड्स हमने इसमें भी उल्टी ही लाइन बुननी है। देखिए स्किप करा फंदा हम स्किप करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक उल्टे, सॉरी एक दो तीन, ये हमने उल्टे बुन लिए। ये स्किप करा हुआ फंदा है, इसको हम धागा पीछे करेंगे, ऐसे स्किप करेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे, फिर ये स्किप करा हुआ फंदा है, इसको हम फिर धागा पीछे करेंगे, इसको स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे। हमने तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, लेकिन स्किप करा हुआ जो फंदा है धागा पीछे करके हम इस तरीके से स्किप करेंगे, फिर धागा आगे करके फिर हम तीन फंदे बुनेंगे, दो तीन। देखिए फ्रेंड्स, अगर हम ऐसे ही स्किप कर देंगे और ऐसे बुनेंगे तो ये धागा हमारा इसके ऊपर से आ जाएगा, जिससे हमारी बुनाई खराब हो जाएगी। इस वजह से हम इसको पीछे करके इसको स्किप करेंगे, फिर आगे करेंगे, फिर एक दो तीन फंदे उल्टे, फिर एक फंदा स्किप करेंगे हम, फिर धागा पीछे करेंगे, सॉरी पहले हम इस पीछे करेंगे फिर स्किप करेंगे, ये भूलना नहीं है आपने। फिर आगे करेंगे तीन फंदे उल्टे, फिर हम इस फंदे को स्किप करेंगे, धागा पीछे, इसको स्किप करेंगे, धागा आगे, फिर तीन फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, इसको स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे। इस तरीके से हमारी बुनाई की दूसरी सिलाई complete हो गई है। ये बुनाई हमारी सिर्फ दो ही सिलाइयों की है, चार, और कलर बदलने में हमें चार सिलाइयों में बुना जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, इस धागे को हमने छोड़ देना है, हमने अपना बेस कलर लगाना है। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, जो ये नीला फंदा है इसको और इसके एक इधर और एक इधर को हमने नीला ही बुनना है। तो ये नीला है तो इसको भी हम नीला बुनेंगे, ये हमारा सफ़ेद आ जाएगा तो ये फंदा हमारा फिर नीला आएगा। तो हम पहला फंदा नीला बुनेंगे, क्योंकि हमारे हमारे तीन फंदे बुनने हैं, एक स्किप करना है। तो इसमें भी पहला नीला है, इन दोनों को हमने नीला ही बुनना है तो इसको हम स्किप करेंगे। फिर इन तीनों को हम नीला बुनेंगे, एक दो तीन, फिर इसको स्किप करेंगे। तीन बुनने के बाद हमको एक फंदा स्किप करना है और हमको स्किप करने वाले फंदे की जगह हर दो सिलाई के बाद चेंज करनी है। इसको स्किप करेंगे, फिर एक दो तीन फंदे बुने, इसको स्किप करेंगे, फिर एक दो तीन फंदे बुन लिए, इसे स्किप कर देंगे, एक दो तीन फंदे बुनेंगे, इसे स्किप करेंगे, फिर एक दो तीन फंदे बुनेंगे, इसे स्किप करेंगे, इन तीनों को बुनेंगे, एक नीले के इधर उधर के नीले बुनने हमने, तीन, इसको स्किप करेंगे, लास्ट में दो फंदे बचेंगे तो हम दोनों फंदों को नीला बुनेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की तीसरी सिलाई complete हो गई है। अब हमारी बुनाई की चौथी सिलाई आएगी। <clears throat> इसको भी हम नीले से ही बुनेंगे क्योंकि इधर की तरफ नीला ही धागा है। देखिए हमने एक फंदा उतार लेंगे, इसको नीला बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे जैसे हमने पहले किया था, इसको स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे बुनेंगे उल्टे, दो तीन, धागा पीछे करेंगे, इसको स्किप करेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक, इस गांठ को हम इधर कर लेंगे, उल्टी साइड, दो तीन फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, इसे स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक दो तीन, फिर बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, इसे स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, इसे स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, इसे स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। फिर धागा पीछे करेंगे, इसे स्किप करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक ही फंदा बजाय इसको हम उल्टा बुनेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की चार सलाइयाँ complete हो गई है। इसी तरीके से हम बार बार इन्हीं फंदों को बार बार इसी तरह से लाइनों को बुनने के बाद हमको बार बार हम जब इसे रिपीट करेंगे तो हमें सुंदर सा ऐसा design बनके तैयार हो जाएगा। तो ये design हमारे चार ही फंदों का है, सॉरी चार ही सलाइयों का है। देखिए फ्रेंड्स, अब चौथी सिलाई है, चौथी सिलाई में हम क्या करेंगे, चार सिलाई पूरी होगी, पांचवी सिलाई में हम इन दो फंदों को सफ़ेद बुनेंगे, तीनों को, इसको हम स्किप करेंगे। फिर एक दो तीन इनको सफ़ेद बुनेंगे, इसे स्किप करेंगे। फिर एक दो तीन सफ़ेद बुनेंगे, इसे स्किप करेंगे। जैसे हमने पहली सिलाई बुनी थी वैसे ही हम इसको बुनेंगे। तो फ्रेंड्स बाद में आपको इस तरह का design बन के तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मेरे बताने का तरीका समझ में आ रहा है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। मिलती हूँ आपको फिर से नई वीडियो के साथ, नए design के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।